तरह से यहां पर अंजना विधायकों के आने का शिल्सिला जानी है और बड़ी बात जो बसपा से आए कॉंगर्स के विधायक है वो कह रहे हैं कि हमें खरी दने की कोशिस की गई हमारे पास कोई राद को आया था जिसने कहा कि इतना पैसा दे देंगे कि आप हेलिकप्टर में घूमेंगे आप हमारे साथ आ जाईए हाला कि इसकी पुष्टी हम कर बताता है कि हमें खरीदने की कोशिश की गई नंबर के लेकर कुछ गढबर चल रहा है अंदर कि जिस तरह से 90 के आसपास हमें लगता है कि अंदर विधायक पहुंचे है और जो तीस की संख्या सचीन पैस बता रहे है तभी बैठक का ताइम भी बढ़ा दिया है शरत बारतिय जन्रता पार्टी के जुड़ गए हैं और अर्चना शर्मा हमारे साथ प्रवक्ता कॉंग्रस पार्टी की जुड़ गई है क्या लग रहा है कि के के शर्मा जी जो मोहरे आपने बिचाए है अशोक सिंगल भी बने हुए सचिन पाइलट के आवास से कुछ भी हलचल पर उनकी हर जगह आफी को अपनी जिद रहती है कि किसी न किसी दाव पेच में सरकार बनानी है तो एक वहां भी पक्षै है शर्मा जी आज सुबह के इन रेड्स कार्थ समझा दीजे जिसमें वैभव गहलोद जो अशोग गहलोद के बेटे हैं उनके बिजनेस पार्टनर पर इदी का शिकंजा इधर इंकम टैक्स का रेड़ वो भी लोकल पुलीस को बताए बिना CRPF के साथ अशोग गहलोद की करीबियों पर यह सुबह सुबह रेड्स अमझा दीजे सर ने रेड क्या रेड्स तो जो एजनसियां है वो अपना काम बंद कर दें क्या वो काम ना करें अधि उनके पास को इंपूट होगा तो अपना कारवाई करेंगी इसमें से क्या लेना द करेंगे और यह समाने को सुबहा नहीं है जाने में कि अगूट आप तो राजस्तान के कॉंग्रस की नेता रहे हैं कितने विधायक पहुचे है क्या अभी मामला अटका हुआ है तभी बैठका वक्त बढ़ाय जा रहे हैं आप लो या से रेड मेंने अजना जी कोई भी मामला पहले भी अटका हुआ नहीं था ना भी अटका हुआ है लेकिन ये बात सही है कि केके शर्मा जी की जो पार्टी वो महरत निकालती है कब ये जो एजनसी से इनका दुरूपयोग करना है मुझे बताए कि आज ही था गया यह महरत की जब यहां पर पार्टी की मीटिंग होनी थी और जो एक तरह से सितिया बन रही है उस दौरान आप सो गाड़ियां भेज देते हो उसमें भी लोकल पुलिस जैसे आप खुद भी कह रहे हैं उसका सैयोग नहीं है CIPF की तुकड़ी है उसके साथ आप आते हूँ तो यह वो बिल्कुल कमुबेश वही सितिया जो करनाटक में हुई जो मद्यपरदेश में हुई और उन राज्यों में हुई जहां पर इनको जनादेश नहीं था जनादेश रूसी पार्टियों को था यह भाज़पास ही तर और यह मैनिफेक्चर करना यह एंजिनियर करना चाहते हैं मेंडेट को लेकिन मैं आपको बता दू कॉंग्रिस में कहीं भी कोई स्थिती ऐसी नहीं कि हमें ऐसा लग रहा हूँ कि हम सेफ नहीं हैं हम शुरू से कह रहे हैं कि नंबर्स हमारे फेवर में और हमने तो दो वीक पहले यह साबिक किया है राजस्वाइलेक्शन में और एक चीज़ और बताओ मैं अंजना जी कि इनके मुल्सूबों पर पानी फिर जाता है तो फिर यह वैसे बयान देते हैं अपने घर को समा लिए अपने घर में देखिए मुझे बताए कि पूर मुक्यमर्दी श्रिमती वसंदा राजे ने क्यों इनसे प्रश्ण किया था राजस्वाइलेक्शन में इनके संगठन से राजस्तान में कि जब आपके पास नंबर्स नहीं थे तो आपने दूसरा कैंड़ेट क्यों खड़ा किया इसका सीधा ताथ पर यह है कि यह पोचिंग करते हैं इनके दो लगतांत्रिक मुल्यों की हत्याई करना चाहते हैं चुड़ीवी सरकार को गिराना चाहते हैं विदायपों को प्रवाइब देना चाहते हैं क्या एक इन सीक्यूरिटी आपकी पार्टी में जो कम से कम उनको ऐसो जी की तरफ से स्था की चिट्थी जो दाराएं जिन भाराओं में उनसे बैंदर्ज करने को कहा गया क्या यूंका फ्मान नहीं था बाकीं नेतां और अब यैदे फोलाव आपकी पार्टी को देना पर कि सिर्फ उनको ही नोटेस नहीं दिया सीम को भी दिया और मिनिस्टर इसको भी दिया जब जहांची चल रहे हैं अगर आपका शीर्ष नेतर तो सचिन पाइलट की जो भी परिशानिया थी जो भी कंप्लेंस जो भी शिकायते हैं उसको मान लेता तो इसी नौबत तो नहीं आती लेकिन आप लोगों ने अंदेखी की ना तभी वो आज भी दिली में वेटा नहीं आ रहे हैं मुझे एक बात का उत्तर दीजे कॉंग्रेस पार्टी ने कब उनके मान सम्मान के साथ समझाता किया कभी नहीं किया 27 साल की उम्र में उनको सांसत बनाया उसके वाज 31 साल क था नहीं को सचिन पाइलट को समझाना मुझे समझा के क्या की जए यहीं काबिया की पैचान नहीं है कि के शर्मा जी आप जो यह दिए ना परफॉर्मेंस किया तो मैं भी मीडिया की इंचार्ज थी मैंने उनके साथ कंदे से गंदा मिला के काम किया पूरी ओर्डनाइजि हम कब कहरें कि उनकी लीडर्शिप में हमें कोई कमजोरी नजर आई उन्होंने अच्छा काम किया ठीक पार्टी ने उनको प्रेजिदेंट बना डेपीटी सीम बनाया शर्ट और मैं तो कहरें को बहुत सेंसिबल रखती है आभी भी अशर है कि वो पूरी रिस्पॉंसिबि करना ना भूले